दोस्तों, मैं Aman Kaushik और बात करते हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में, एक ऐसे डिबेट के बारे में जो कि फिर से एक बार यू नो लाइमलाइट में है, फिर से एक बार उस पर बात हो रही है। और वो टॉपिक है कि क्या एक फ़ाइट को रोक देना चाहिए रेफरी के ज़रिए या उनके टीममेट के ज़रिए कि अगर एक फ़ाइटर है वो फ़ाइट हार रहा है लेकिन नॉकआउट नहीं हो रहा है, यानी कि फ़ाइट चल रही है, वो डैमेज ले रहा है, फ़ाइट हार रहा है बट फ़ाइट एंड नहीं हो रही है और वो हार भी नहीं रहा है, यानी कि वो नॉकआउट नहीं हो रहा है। तो क्या ऐसी पोजीशन में जहाँ पे आपका फ़ाइट जीतना नामुमकिन है, आप डैमेज लिए जा रहे हैं, क्या रेफरी को या उनके टीममेट्स को जो कि फाइट वहाँ पे देख रहे हैं, उनके कॉर्नर में हैं, उनको फाइट रोक देनी चाहिए? और ये डिस्कशन स्टार्ट हुआ फिर से एक बार क्योंकि जो फाइट हुई थी मैक्स हॉलोवे की विद केल्विन केटर, उस फाइट में केल्विन केटर ने बहुत डैमेज लिया और राउंड फोर में लग रहा था लोगों को कि ये फाइट है अभी रुक जाएगी, बट फाइट नहीं रुकी। ना ही फाइट रोकी रेफरी ने, ना ही फाइट रोकी उनके टीममेट्स ने, और इसीलिए ये फाइट है वो लंबी गई। और उसके बाद में एक वीडियो आई थी और उस वीडियो में Dana white बहुत कंसर्न दिखाई दे रहे थे, बहुत बहुत परेशान थे कि ये फ़ाइट पहले क्यों नहीं रोकी गई और जैसे फ़ाइट ख़त्म हो केल्विन केटर को जाना चाहिए हॉस्पिटल। तो वो जो वीडियो है वो मैंने निकाली है, आप वो क्लिप देखिए एक बार क्या कह रहे हैं Dana White.
He took so much fucking punishment in this fight. I'm freaking out a little bit, man. I don't know. I don't like it. This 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 reminds me of the kind of the fight where the fight's over and he walks them back and fucking dies.
Yeah.
And and I think that fucking Herb Dean should have stopped it in the fourth round.
Yeah. Well, when he had him up against that cage and he threw it, that's when he had it.
He was wobbling all over the fucking place. Yes, exactly. He should have stopped the fight right there.
I agree with you.
When this fight's over, no stopping, no talking.
Yep.
Get this kid in an ambulance and get him the fuck out of here. Hey guys, guys, I want him out of here. Don't talk to anybody and go right to the fucking hospital, man. All right? All right?
Max Holloway about Calvin Kattar.
I'm, I'm just a little worried about these two. That was a fucking war, yeah.
Calvin Kattar.
Should have been stopped in the fourth round.
They could have stopped that in the third round. Third, fourth round over.
Yep, I agree.
Yep. The judge.
No, amazing.
Yeah, it's not something I like to be known for.
Yeah, yeah, I know, but I understand, man.
But I ain't gonna take a knee for nobody.
Thank you.
Thank you for the opportunity.
Unbelievable fight. You're going straight to the hospital, all right? Take care. We'll, we'll take care of you.
It was the.
सो दोस्तों, ये है वो क्लिप जिसके बारे में हम बात कर रहे थे और इसकी वजह से फिर से डिबेट है एक बार ये फिर से स्टार्ट हो गया है कि क्या ऐसी टाइम पे जो फाइटर है वो डैमेज ले रहा है, फाइट हार रहा है लेकिन फाइट एंड नहीं हो रही है, वो इतना टफ है खुद के लिए कि फाइट है वो वो खुद की ओर नहीं हो रहा है और रेफरी भी उसको रोक नहीं पा रहा है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, ये ये एक पहला एग्जाम्पल नहीं है, इससे पहले भी कई बार हमने ऐसा देखा है, हर साल हम ऐसा देखते हैं। Jose Aldo versus Petr Yan fight एक ऐसी फाइट थी जो मेरे लिए पर्सनली देखना बहुत ही मुश्किल था। एक फॉर्मर चैंपियन, एक MMA लेजेंड जो कि होजे आल्डो हैं, वो ऐसे डैमेज ले रहे हैं और ना ही रेफरी उसको रोक पा रहे हैं बिकॉज वो तीन पंच खाते हैं फिर एक पंच ब्लॉक करते हैं और ना ही इतना ज़ोर से पंच कर रहे हैं यान कि बिल्कुल वो केओ हो जाएं। तो एक बहुत ही डिफ़िकल्ट सी वो कंडीशन थी। और आई थिंक एक बड़ी फाइट जो ऐसी हुई थी जो कि थी Gaethje versus Tony fight. Tony हम जानते हैं टोनी कितने टफ है मेंटली, उनके पास जो मेंटल जो उनकी टफनेस है, जो उनकी चिन है, वो इतनी टफ है कि वो कभी वो टैप नहीं करते। टोनी फर्गसन के ऐसे इंसान हैं जिन्होंने कैसे कैसे फाइट खेली हैं। जो उनकी लास्ट फाइट थी चार्ल्स ओलिवेरा, उनका पूरा हाथ है वो हाइपर एक्सटेंड हो गया था, फिर भी उन्होंने टैप नहीं किया। और उस फाइट में भी मुझे लगा था शायद कि ये फाइट है बहुत लेट ये फाइट रोकी गई। जब ये फाइट रोक रोकी गई थी तो उस टाइम पे ऑलरेडी राउंड फिफ्थ हो गया, राउंड फाइव खत्म होने से जस्ट एक मिनट पहले ये फाइट रोकी गई थी और आई थिंक उस टाइम तक बहुत डैमेज टोनी फर्गसन ले चुके थे। और जो हमने पहले भी बात की है इस चैनल पे कि क्या एक फ़ाइट जिसमें एक फ़ाइटर बहुत ज़्यादा डैमेज लेता है, क्या वो फ़ाइट उस फाइटर को हमेशा के लिए बदल सकती है? और हमने बात की थी पहले भी कि येस ऐसा होता है, ये पॉसिबल है कि अगर एक फ़ाइट में एक फ़ाइटर ने बहुत डैमेज ले लिया है तो वो फ़ाइट उस फाइटर को हमेशा के लिए बदल देती है, चाहे वो मेंटली फिजिकली दोनों तरीके से उसकी पूरी अप्रोच है वो बदल जाती है। और हमने इसे कई बार देखा है। तो अब यहाँ पे सवाल है कि जब ऐसा कुछ होता है कि फ़ाइटर है वो डैमेज ले रहा है और फाइट ख़त्म नहीं हो रही है, तो क्यों नहीं उस फाइट को रोका जाता? और ये क्यों उनके टीममेट्स, क्योंकि यहाँ पे मामला ये है कि रेफरी शायद कई बार ऐसा नहीं रोक पाता उस फाइट को, क्योंकि कई बार फाइटर है वो डिफेंड कर रहा है दो पंच खा के भी, बट डैमेज लिया जा रहा है। लेकिन टीममेट जानते हैं, टीममेट्स ज़्यादा जानते हैं अपने उस फाइटर को जो कि उनके सामने फाइट कर रहा है और मार खा रहा है। क्यों क्यों नहीं वो लेते ये फैसला कि ये हमारा टीममेट है, ये हमारा फाइटर है, क्यों इसे हम एक राउंड और दो राउंड और मार खाने दें? अगर फाइट ऑलरेडी राउंड फोर में आ गई है या फिफ्थ में आ गई है, ऑलरेडी डैमेज है वो हो चुका है, ऑलरेडी आप आपको अंदाज़ा होता है कि यार लगातार बंदा ये राउंड है वो हार हारता जा रहा है। ध्यान रहे ये एक अलग कंडीशन है बजाय उन फाइट्स के जहाँ पे फ्लाइट फाइट बहुत ही क्लोज होती है। मान लीजिए Nate Diaz versus Conor McGregor two fight, वो बहुत ही क्लोज फाइट थी, लेकिन उसमें दोनों ही फाइटर हैं वो पंचेस लैंड कर रहे थे, दोनों ही फाइटर्स हैं वो डैमेज ले ले, ले, ले रहे थे। लेकिन यहाँ पे Max Holloway versus Calvin Kattar, Tony Ferguson versus Gaethje, यहाँ पे एक ही फाइटर है वो वो फाइट कर रहा है और एक सिर्फ डैमेज ले रहा है पर हार नहीं रहा है, तो उससे अलग केस है। तो यहाँ पे क्या करना चाहिए टीममेट्स को? और ये बहुत ही अनपॉपुलर टॉपिक है खासकर एम एम ए में। बॉक्सिंग में ऐसा होता है कि कई बार बॉक्सिंग बॉक्सिंग के जो होते हैं कॉर्नर मैन, जो टीममेट्स होते हैं, वो वाइट टॉवल फेंक फेंक के बोलते हैं कि यार ठीक है फाइट हम एंड कर रहे हैं। और ऐसा कई बार मोस्टली होता है, बॉक्सिंग में होता है ऐसा, बट ये एम एम ए में अब तक नहीं हो रहा है। एक फ़ाइट हुई थी कुछ टाइम पहले, वो थी Tony Ferguson versus Anthony Pettis fight, उसमें टोनी फर्गसन टोनी फर्गसन के जो वो उस टाइम पे वो पीक पे थे और जो डैमेज किया था उन्होंने एंथनी पेटिस पे, उनका जो हाथ है शायद वो ब्रेक हो गया था और उनसे पूछा उनके कोच ने कि हाउ आर यू फीलिंग, उन्होंने बताया कि मेरा हाथ है वो ब्रेक हो गया, you want to you want to continue. उनसे पूछा गया, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। लोग बोलते हैं, पुश करते हैं, या कोई बात नहीं, one more round, it's okay, you are doing good. मुझे याद है जब फाइट हुई थी जीएसपी की, I don't know वो कौन था उनका अपोनेंट, उनका जो ग्रोइन है उन्होंने वो मसल पुल हो गई थी। ग्रोइन जहाँ पे वो one of the you know most delicate part है एक मेल फाइटर की वो बॉडी के लिए, एक मेल के लिए, उनका वो मसल पुल हो गई थी। और जब उन्होंने बताया जीएसपी ने, hey I pulled my groin, तो उनके कोच थे जो उस टाइम पे थे, आई थिंक थे शायद शायद जैक्सन विंग के कोच थे, उन्होंने कहा I don't care George, I don't care, you pull your <laughs> pull your balls and throw on that fighter. तो वो मेंटलिटी कई बार होती है फाइटर फाइटर्स की। बट अगेन ये ये एक फाइट गेम है, यहाँ पे डैमेज लेना फेस के ऊपर। मैक्स हॉलो हॉलोवे ने इस पूरी फाइट के लिए जो उनकी हुई थी, उन्होंने स्पारिंग भी नहीं की थी, ये कहते हुए कि मैं ट्रेनिंग कैंप में डैमेज नहीं लेना चाहता अपने सर सर पे, लेकिन जो डैमेज उन्होंने किया केल्विन केटर के ऊपर, वो दस एक्स्ट्रा पंच, वो वट एवर सात एक्स्ट्रा पंच जो खाए केल्विन केटर ने, आई थिंक बहुत ज़्यादा खाए, नॉट जस्ट फाइव सेवन, वो बहुत डैमेज कर गए। और आई थिंक यहाँ इस पे ऊपर बात होनी चाहिए, सीरियस इस बातें होनी चाहिए कि यार अगर एक आपका फाइटर है वो डैमेज ले रहा है तो प्लीज़ उसे बचाइए। एक राउंड और खेल के वो फाइट नहीं जीत पाएगा, लेकिन यहाँ पे उसको आप एक राउंड से पहले उसको आप फाइट रोक के आप उसका जो डैमेज जो वो ले रहा है उसको आप कम कर सकते हैं। और यही यहाँ पे पूरा एक you know वो एक चल रहा है डिबेट कि क्यों नहीं ये फाइट पहले रोकी गई और क्यों फाइटर सोचते हैं कि ये बुरा है उनकी पर्सनैलिटी के लिए, उनकी ईगो के लिए, उनके पूरे you know उसके लिए कि यार मैं फाइटर हूँ, आपने फाइट क्यों रोकी। उनके टीममेट सोचते हैं कि नहीं यार इसको पूरी एक वो होती ना वाहवाही होती है, अरे यार वो बंदा पाँच राउंड खेल गया, हारा नहीं, क्या चिन्ह है उसके उसके फेस पे, क्या चिन्ह है नेट डियाज की। लेकिन इतना डैमेज लेने के बाद इतने स्कार टिश्यू, तो स्कार टिश्यू क्या होता है? स्कार टिश्यू जब भी आप you know कोई कट आपके लगता है आपके फेस पे कहीं पर भी, और उसको आप नॉर्मली उसको आप लोग सी सील देते हैं, यू गेट स्टिचेस, लेकिन वो जो स्कार है वो पार्ट वो बहुत ही वीक हो जाता है और वहाँ पे फिर से अगर पंच लगता है तो उससे कम पावर का पंच भी, जिससे वो जब पहले पंच लगा था, जिससे वो वो आपका चोट लगी थी, वो कट लगा था, उससे आधी पावर का पंच भी उस कट को फिर से खोल सकता है और इसको बोलते हैं स्कार टिश्यू। और ये एक प्रॉब्लम है क्योंकि आप डैमेज इतना लेते हैं बार बार फेस के ऊपर। नेट डियाज की हालत ये है कि वो अब एक पंच खाते हैं, उनका पूरे स्टिचेस खुल जाते हैं, पुराने घाव उनके खुल जाते हैं, बिकॉज उनके पास इतना ज़्यादा उनके पास स्कार टिश्यू है उनके फेस के ऊपर। और सिर्फ इसलिए क्योंकि उनकी वो स्ट्रॉन्ग चिन है, वो डैमेज लेते रहते हैं, लेते रहते हैं, लेते रहते हैं। और जो उनकी जो फाइट थी जो रोक दी गई थी versus Jorge Masvidal because of his cut on his eye, और जो डॉक्टर था जिसने वो फाइट रोकी थी उसको लोगों ने बहुत परेशान किया कि आपने फाइट क्यों रोकी।
जो कि एक अक्सर उनकी आँख के ऊपर बहुत बड़ा कट था नेट डियाज के ऊपर, और उनको वो प्रेशर झेलना पड़ा उस फाइट के बाद कि यार इस डॉक्टर ने तो फाइट फाइट रोक दी थी, कितना मज़ा आ रहा था फाइट देखते हुए। बट वो फाइट नेट डियाज नहीं जीत पाते, चांस ही नहीं था। और वो एक सही कॉल थी जो ली डॉक्टर ने, और डॉक्टर को बाद में बैकलैश मिला फैंस का। बट दोस्तों एनीवे मुझे लगता है कि यहाँ पे होना चाहिए डिस्कशन, और अगर एक फाइटर है डैमेज ज़्यादा ले रहा है तो वो फाइट रोक देनी चाहिए। अगर फाइट ऑलरेडी बंदा वो हार चुका है और कोई चांस नहीं कि वापस आके वो खेले, वापस आके वो फाइट वो जीत पाए राउंड फोर में, राउंड फाइव में। बट दोस्तों ये थी मेरी बात। क्या लगता है आपको कि क्या एक टीम, क्या उनके टीममेट्स को जो उनके कॉर्नर मैन है उनको फाइट रोक देनी चाहिए जब वो देखेंगे यार ये फाइटर हमारा फाइटर है बहुत डैमेज ले रहा है, ये फाइट तो वो बिल्कुल नहीं जीत सकता, लेकिन एक राउंड और खेल के वो सिर्फ डैमेज ही लेगा, तो ये फाइट हमें रोक देनी चाहिए। क्या लगता है आपको दोस्तों, मुझे बताइएगा कमेंट्स के अंदर।